प्रथान मंत्री नरिंद मोदी 16 मई 2022 को बुद्ध पूरिमा के मौके पर नेपाल का दौरा करेंगे पीम मोदी का ये नेपाल दौरा चीन के लिहाज से काफी एहम माना जा रहा है मीडिया रिपोर्स की माने तो नेपाल सरकार अपने देश के महतुपूर्ण प्रजेक्ट्स के लिए चीनी कमपनियों की जगह भारती कमपनियों के संपर्क में है इस संबंध में नेपाल पीम और मोदी के बीच बात्चित भी होनी है नेपाल पीम शेड बहादूर देवभा भी कह चुके हैं कि सेती जल विद्यूत परियोजना के लिए भारत से बात्चित की जा रही है बता दें नेपाल ने 2012 और 2017 में इसी परियोजना को लेकर चीनी कमपनियों के साथ समझाता किया था ऐसे में साफ है कि पीम मूदी का नेपाल दौरा चीन के गले नहीं उतरने वाला